दोस्तों, मैं हूं आफ्ताब खान और आप देख रहे हैं City Headlines News. दोस्तों, ये खबर गीता जैन के वादे से संबंधित है और आज सुबह से नवभारत टाइम्स का आर्टिकल वायरल हो रहा है और उसमें जो उसका जो हेडलाइंस है, वादा तेरा वादा, कितने वादे किए पूरे, ये टाइटल है। और अगर मैं आपको उनके कुछ कंटेंट बताऊं, पहला है टोल से मुक्ति। उसमें लिखा है आर्टिकल में, हाल में राज्य सरकार ने छोटी गाड़ियों को टोल मुक्त कर दिया है, जैन इसके लिए प्रयासरत थी। वादा टोल प्लाजा हटाने का था, कम से कम छोटी गाड़ियों को मुक्ति मिली। कह सकते हैं कि आधा वादा पूरा हुआ। नंबर दो पे लिखा है पानी, शहरवासियों की पानी की समस्या को खत्म करने का वादा किया था गीता जैन ने, लेकिन पांच साल में मनपा से लेकर मंत्रालय तक दर्जनों बैठक हुई, खत लिखे गए और पानी की समस्या जस की तस है, बल्कि मनपा ने नए कनेक्शन तक देना बंद कर दिया है। नंबर तीन पे आता है स्कूल। चुनावी वादों में गीता जैन ने मीरा भाईंदर विधानसभा क्षेत्र में अच्छे सरकारी स्कूल का भी वचन दिया था। उनके कार्यकाल में पांच साल में कोई नया स्कूल नहीं खुला है और जो पहले से है उसकी हालत क्या होगी आप जाकर के देख सकते हैं। चौथा अगर मैं बात करूं तो अस्पताल। जैन ने शहर की जरूरत के हिसाब से नए अस्पताल का वादा किया था, लेकिन नया अस्पताल नहीं खुला। हालांकि कैंसर अस्पताल की घोषणा जरूर हुई है, लेकिन कब तक बनेगा वक्त ही बताएगा। यानी पांच साल तो निकल गए, अब एक इनॉग्रेशन हो गया है, अब उस बेस पे दूसरी बार चुन के दे दो, फिर अगले पाँच साल तक बनता है कि नहीं आप उसका इंतज़ार करो। कहने का मतलब तो यही हुआ। अगर मैं पांचवें की बात करूं, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स। चुनावी वचन में लोगों के लिए स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाने का वादा किया था, लेकिन पांच साल के कार्यकाल में एक भी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स नहीं बन सका। सिर्फ पुराना ही स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है जो पहले से बना हुआ था और उसी से काम चल रहा है। छठा टॉपिक बात करूं, फेरी वाला और ट्रैफिक। शहर में ट्रैफिक और फेरी वालों दोनों ही में इजाफा हुआ है। यहां तक कि शांति नगर में आज भी विवाद चल रहा है। सब्जी मंडी होने के बावजूद मंडी के बाहर ठेले वाले खड़े हैं।
सड़कों पर ट्रैफिक का बुरा हाल है। तो ये एक जो आर्टिकल है, ये आर्टिकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, चर्चा का विषय है। और अगर मैं बात करूं इस पूरे आर्टिकल का स्टार्टअप अगर मैं आपको सुनाऊं, मीरा भाईंदर विधानसभा 145 सीट पर 2019 के विधानसभा चुनाव निर्दलीय गीता जैन ने बीजेपी के नरेंद्र मेहता को हराकर जीत दर्ज की थी। इस जीत से पहले जनता से जैन ने नौ वादे किए थे। उन्होंने अपने इन वादों को गीता के नौ वचन नाम दिया था। इसमें स्कूल, अस्पताल, सड़क, फेरीवाला, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और भ्रष्टाचार से मुक्ति के वादे मुख्य रूप से शामिल थे। इसके अलावा पानी, ट्रैफिक और टोल की समस्याओं को हल करने का भी वादा किया था। अब अगर आपको लगता है कि इनमें से कुछ वादे पूरे हुए हैं तो आप comment कर ज़रूर बताएं। अंत में इतना ही कहेंगे, आप सब अपना ख्याल रखें, एक दूसरे को दुआओं में याद रखें। Thank you so much.